C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब Aas Pass का सबक चार, हमारा पहला school, सफ़ा नंबर पच्चीस। school में हम कितनी बातें सीखते हैं और समझते हैं, लेकिन जानते हो हमारा पहला school कौन सा है? वो है हमारा ख़ानदान। हम अपने ख़ानदान से सबसे पहले सीखना शुरू करते हैं, क्योंकि हम अपने ख़ानदान से बहुत ज़्यादा करीब से जुड़े हुए होते हैं। लेकिन हम इसके बारे में शायद कभी गौर नहीं करते। आओ अपने ख़ानदान के बारे में सोचें और बात करें। अपने ख़ानदान की तस्वीर बनाओ। अगर फ़ोटो है तो उसको चिपकाओ। यहाँ तस्वीर के लिए जगह दी गई है। तुम्हारे ख़ानदान में कौन-कौन है, उनका नाम और उनसे तुम्हारा क्या रिश्ता है, लिखो। यहाँ एक जदूल दिया गया है जिसके चार मुख्तलिफ कॉलम हैं। पहले कॉलम का उन्वान है नाम, दूसरे कॉलम का उन्वान है तुमसे रिश्ता, तीसरे कॉलम का उन्वान है नाम और चौथे कॉलम का उन्वान है तुमसे रिश्ता। जदूल के निचले हिस्से में आपको खाली जगह दी गई है जहां आप नाम और उनसे रिश्ता लिख सकते हैं। सफ़ा नंबर 26। अपने ख़ानदान के दो लोगों का आपस का रिश्ता लिखो, जैसे मियाँ बीवी, बहन भाई, माँ बेटी। यहाँ एक जदूल दिया गया है। इस जदूल में दो कॉलम हैं। पहले कॉलम का उन्वान है ख़ानदान के दो लोगों के नाम। दूसरे कॉलम का उन्वान है आपसी रिश्ता। यहाँ आपको खाली जगह दी गई है जहाँ आप अपने जवाबात लिख सकते हैं। यहाँ एक तस्वीर दी गई है जिसमें दो ख़वातीन हैं। पहली तस्वीर एक बुज़ुर्ग ख़ातून की है, दूसरी तस्वीर एक जवान ख़ातून की है। उसके करीब एक शख्स मौजूद है जिसके बाल घुंघराले हैं। यहाँ दो बच्चियाँ भी हैं। उनमें से पहली बच्ची के बाल सीधे हैं और दूसरी बच्ची के बाल घुंघराले हैं। सफ़ा नंबर 27। तुम्हारी कौन सी बात ख़ानदान के किसी फ़र्द से मिलती जुलती है, जैसे तुम्हारी आवाज़, तुम्हारी आंखें, तुम्हारे बाल, तुम्हारी चाल, किस से और कैसे, डैश डैश।
आओ अनवरी के ख़ानदान के बारे में कुछ पढ़ें। यहाँ एक तस्वीर दी गई है, जो कि धोबी घाट की है। एक खातून कपड़े निचोड़ रही है। दूसरी खातून पानी में खड़े होकर कपड़ों पर साबुन लगा रही है। एक शख्स कपड़ों को मोड़कर पत्थर पर पटक रहा है। सफ़ा नंबर 28। अनवरी के ख़ानदान के सभी बड़े लोग धोबी का काम करते हैं। ख़ानदान के सभी अफराद कपड़ों के धोने, सुखाने और इस्त्री करने में एक दूसरे का हाथ बांटते हैं। अनवरी और उसका चचा ज़ाद भाई तौफीक भी अब ये काम सीख रहा है। क्या तुम्हारे ख़ानदान में भी मिलजुल कर कोई काम धंधा करता है? अगर हाँ तो क्या? इस काम में तुम क्या मदद करते हो? हम ख़ानदान में एक दूसरे से बहुत कुछ सीख सकते हैं। अनवरी के चचा ने उसे और ख़ानदान के सभी बच्चों को साइकिल चलानी सिखाई। तुमने भी अपने ख़ानदान से बहुत कुछ सीखा है। क्या सीखा और किससे? क्या किसी ने तुमसे कुछ सीखा है? सोचो और लिखो। जब मैं दुखी होती हूँ तो मैं डैश के पास जाती हूँ। जब मैं पुराने दिनों के बारे में जानना चाहती हूँ तब मैं डैश के पास जाती हूँ। जब मैं कुछ राज की बात बताना चाहती हूँ तब मैं डैश के पास जाती हूँ। जब मुझसे कोई गलती हो जाती है तो मैं डैश के पास जाती हूँ। सफ़ा नंबर उनतीस। जूते बाहर उतार कर ही घर में आना, ये सुरेखा के घर का रिवाज है, लेकिन उसके कुछ दोस्त जूते चप्पल पहनकर घर के अंदर आ जाते हैं। इससे सुरेखा के दादा नाराज़ होते हैं। क्या तुम्हारे ख़ानदान के अपने कुछ रिवाज हैं? कौन-कौन से? क्या तुम्हारे ख़ानदान में किसी की कोई ख़ास आदत है, जैसे ज़ोर से हंसना, खुश होकर गाने गाना वगैरह? उनकी नकल करके दिखाओ। तुम अपने ख़ानदान में बड़ों की इज्जत कैसे करते हो? अपने Aas Pass देखो कि लोग एक दूसरे की इज्जत कैसे करते हैं। बड़े जब बच्चे थे, घर के किसी बड़े को उनके बचपन का कोई दिलचस्प किस्सा सुनाने के लिए कहो।
बच्चों से अपने ख़ानदान के अफराद के हंसने, गाना गाने वगैरह के तरीक़ों के बारे में बातचीत करने को कहा जाए। इससे वो अपने ख़ानदान के अफराद की ख़ासियत या ख़ास आदतें भी पहचान सकेंगे। इसी के साथ चौबीस असबाक की किताब Aas Pass का चौथा सबक हमारा school ख़त्म होता है। सौती ताउन, तलत खान।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.